साहेब सेम सभी किसान भाई जानते हैं, झारखंड की एक प्रमुख दलहनी सब्जी फसल है, जो रबी फसल है, जो जाड़ा के मौसम में अच्छे होते हैं, क्योंकि इसके लिए तापमान कम चाहिए। तो करीब 18 से 27 डिग्री तापमान इस फसल के लिए उपयुक्त है। तो इसीलिए इसका खेती किसान भाई ये जाड़ा के मौसम में करते हैं। तो ये एक दलहनी फसल फसल है। तो हमारा ये झारखंड का मौसम, जो रबी का मौसम है, इस खेती के लिए उपयुक्त है। तो इसके लिए जो भूमि का जो चुनाव के बारे में हम बात करेंगे तो यहाँ का झारखंड के जो हल्का बालू दोमट मिट्टी है, ये इस खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त है। केवल इसमें जैविक अंश का मात्रा ज़्यादा होना चाहिए। वो किसान भाई जैसे खाद के माध्यम से, जैविक खाद के माध्यम से पूरा कर सकते हैं। और ये फसल हल कम जैसे आपका अम्लिक मिट्टी में भी हो जाता है, लेकिन अच्छी मिट्टी को सुधारने के लिए कम से कम तीन साल में एक बार चूना का प्रयोग करना चाहिए। वो बुआई से करीब एक महीना पहले ज़मीन में करीब 25 क्विंटल चूना का हम प्रयोग करेंगे, अच्छा तरह से मिला दे तो इससे हमारा पैदावार बढ़ जाती है। तो इसमें खाद और उर्वरक का जो मात्रा का ज़रूरत होता है, उसमें सड़ी हुई गोबर की खाद करीब 200 से 250 क्विंटल प्रति हेक्टेयर के दर से हम बुआई से पहले अच्छा तरह से मिट्टी में मिला देते हैं। उसके बाद बुआई से पहले फिर हम लाइन बनाते हैं। तो इसमें बुआई से लाइन से लाइन की दूरी हम डेढ़ फीट रखते हैं और जो बीज हम गिराते हैं लाइन में तो उसमें करीब करीब छः इंच या पंद्रह सेंटीमीटर रखता है बीज से बीज की दूरी। तो हम उसमें रासायनिक खाद भी प्रयोग करते हैं। जिससे रासायनिक खाद में कैसे है, जैसे यूरिया है, यूरिया करीब 60 किलोग्राम और करीब 315 किलोग्राम सिंगल सुपर फॉस्फेट और पचासी किलोग्राम म्यूरेट पोटास प्रति हेक्टेयर के दर से हम बुआई से पहले अच्छा तरह से मिला देते हैं। तब हम लाइन खींचते हैं जिसमें हम बुआई करेंगे। जैसे अभी हमारा खेत में आप खड़ी फसल को देख रहे हैं तो ये अक्टूबर महीना में लगाया गया था। तो इसमें जो उन्नत किस्म है जो हमारे इस केंद्र से विकसित किया गया है, उसमें पहला जो है H A V F B इकतालीस है और सैंतीस भी है। ये दोनों अच्छी किस्म है। ये सब करीब करीब बुआई से नब्बे से पंचानबे दिन के बाद तुड़ाई शुरू हो जाते हैं और इसका उपज क्षमता करीब करीब बत्तीस तीन सौ बीस से तीन सौ पचास क्विंटल प्रति हेक्टेयर के दर से, जिसकी फसल अवधि है चार महीने के हैं। तो इसके अलावा और एक हमारा जो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में अवस्थित है, वहाँ से भी एक उन्नत किस्म का विकास हुआ है, जिसका खेती भी इस क्षेत्र में अच्छा तरह से किया जा सकता है, वो है पूसा सुमित। तो इसका उपज क्षमता थोड़ा सा कम है, वो दो सौ अस्सी से तीन सौ क्विंटल प्रति हेक्टेयर के दर से है।